जिला द्यक युवा परिस्द की और युवा परिस्द की पदादिकारी की बैठक थी जिसमें हमारे सारे नेता यहां मौझूद थे जीला वार्ज एक दिरना लिया गया कि अविलम चुनों के पहले तक बिहार प्रमंडल वाइज बिहार के हर प्रमंडल में जाकर पहले देश में जिस तरीके से महात्मा गांधी और गोटसे के बीच में कोई फर्क नहीं रहने दिया जा रहा है गोटसे बादी लोग लगातार महात्मा गांधी पर हमला कर रहे हैं हम बेटकरबादी सोच पर हमला हो रही है अब हनुमान से रावन को गाली आया गाली दिलवाय जा रहा है लगातार पिक्चर के माध्यम से नफ्रत पैदा किया जा रहा है लगातार उनमात पैदा हिंदुस्तान में नौ मेने चुनों के बाद करने की तैयारी हो रही है उसमें बेरोजगारों की चिंता रोजगार को लेकर के कोई बाचित हिंदुस्तान में नहीं हो रही है जो राइट ओफ एजुकेशन की बाद, राइट ओफ हेल्थ की बाद, राइट ओफ वर्क की बाद जो होनी है, हम संबेलन संबाद के द्वारा सभी जगा सभी साथियों को लैस करेंगे, कि आज बेरुजगारों की आवाज कौन है। एक मजबूत दायक कौन होंगे, युवा परिशर, इसलिए बहुत किलियर है, हम फिर उस बात को दोहराते हैं, कि जनदिकार पार्टी और जनदिकार पार्टी के विंग, जो युवा से लेकर, युवा सक्ती से लेकर, छाप से लेकर, प्रिगेट से लेकर, सब का एक ही संगर्ज के साथ, बिना जाती धर मजब के, आम आदमी को जनदिकार पार्टी से जोड़ने, के साथ, हम इस हिंदुस्तान के सबसे बड़े जो अबादी है, यूद और उसमें जो बिहार सबसे बड़ी अबादी है, उस यूद की अबाद के लिए एक परिश्द के द्वार सम्मेलन बजाबते संग टाइम टेबूल दे करके किया गया है, जिसको आपको अभी हमारे युवा परिश्द के अध्यक्स दे देंगे, हम चाहते हैं कि नो मेने चुनों के पहले, हम लोग एक मजबूत संगठन के साथ, अपनी भूमिका विहार के संदर में टाय करें, और अपने भागिदारी और हिस्सेदारी विपक्स य भूमिका में हम देखेंगे कि हमारे साथ उनका वहबार, उनका प्रेम किस तरीके का है, इसलिए आज यह बैठक इसी तरह कि इतने संकल्प के लिए बुलाएं, कॉंग्रेस के साथ गढवन्दन की बाते कहीं हैं आपने, देखेंगे, आज को युबा परिस्द की बैठक थी से, और इसके लिए संबाद समेलन और बिहार में जो रोजगार की चर्चा देश में नहीं है, नरिंदर मोदी के द्वारा खतम किया जा रहा है, उसको ले करके हम और जिस तरीके से नफरत के बजार में जाती धर्मजब को अलग-अलग किया जा रहा है, बजापते सुर्वात करेगा, अनुमंदर समेलन के बाद, बेरुजगार समेलन की सुर्वात करेंगे, और हम आम आदवी के सुर्कार की बाद करेंगे, जहां तक गटबंधन का है, तो गटबंधन समय पर आप चिंता मत कीजिए, आने आपको खुद पता चल जाएगा, कि हम गटबंधन के हिस्सा वैसे तो मैं आपको बता दू, हमारी विचारधारा कॉंग्रेस और महा गटबंधन की विचारधारा के साथ हमेशा एस्थेंडबाय रही है, हम हमेशा लगातार प्रियास करते हैं, उनकी विचारधारा को प्र